हेलो दोस्तों मेरा नम दिवयांस सेंगर है आज हम समझेंगे इस वीडियो के थुरू कि GSTR 3B में अगर हमने कोई मिस्टेक किया तो उसे कैसे करेक्ट करेंगे उसका क्या इंपेक्ट आएगा GSTR 1 में and GSTR 3B आने वाले महीनों में इसके लिए डिटेल GSTR सर्कुलर रिसू क की आए डेपार्ट्पेंट ने 26-26 2017 तो वह डिटेल में हम समझ लेंगे कि उसका क्या क्या एंपेक्ट आएगा रिटर्न के बेसिस पर और क्याक्स से हम मिस्टेक्स उदा सकते हैं चली वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले समझते हैं कि सर्कुलर में कुछ ड्यू जिसको जुलाई अगर सेप्टमबर जेस्टार वन करना है वह भी 10 जनवर यह 18 तक करना है लेकिन कौर्टर ली रिटरन वालों को पहले जुलाई की रिटरन करनी पड़ेगी और अगर सेप्टमबर की इसके बाद जिस्टार वन को पूरे क्वार्टर का फाल करते रहेंगे तो यह due date calendar मैं पहले ही दे चुका हूँ, अगेन आपको repeat नहीं करूँगा, आप calendar डाउनलोड भी कर सकते हैं, जो वीडियो लिंक दिया है उसके description box से, इसके अलावा इस में सरक्लोर में बता गया है कि JSTR 3W late fees, July अगर September की तो निल कर दी गई थी, October से reduce कर दी गई है, 20 रुप 50 per day, तो यह पहले 200 रुपए per day हुआ कर दी थी, इसके लावा department ने वार्ण किया है कि अगर आपने अग्रिगेट टर्न ओवर, डेल करोड से कम है, लेकिन तब भी आपने quarterly JSTR 1 फाइल करने के लिए, okay किया है, तो आपको पनिटिव एक्शन लग सकते हैं, मतला penalty लग सकती ह इसके अलावा circular में कुछ details दी गई है, JSTR 4 से related, तो JSTR 4 की भी dates मैं पहले ही दे चुका हूँ, कि जैसे जुलाइए का September की due date थी, 24 दिसम्बर सत्व है, और अब जो भी return आएंगी composition की, जो भी quarter की आएगी, वो आपको फाइल करनी होगी next of 18, जैसे आपको quarter खतम होगा, October, November, जैसे आपको quarter खतम होगा, जैसे आपको quarter खतम होगा, जैसे आपको quarter खतम होगा, उसके बाद जो next month है, उसकी 18 देट तक आपको return फाइल कर देनी होगी, तो JSTR 4 की dates आप यही चलेंगी, composition return की, इसकी भी late fees reduce की गई है, अगर JST pay will आपका nil आता है, तो रुपी 20 per day है, late fees and JST pay will, अगर आपका nil नहीं है, मतलब कुछ आपकी liability है, tax liability है, तो आपकी late fees लगेगी, रुपी 50 per day, यह notification भी आ चुकी है, 73 2017, और यह मैंने आपको पहली बता दी थी, इसके बाद बात करते हैं, mistakes की, mistakes कैसे correct करेंगे, तो JSTR 3B की कुछ stages होती है, stages के basis पर आप action ले सकते हैं, correction action कैसे होंगे, वो बात करते हैं, अगर आपने submit की है, और submit करने के बाद offset नहीं किया, tax liability, तो अगर आपने offset नहीं किया अभी तक, तो आप पर edit facility अवेलेबल होती है, आप edit कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने offset कर दिया है, तो आपकी यह edit facility खतम हो जाती है, offset मतलब आपने tax liability अपनी offset कर दिया, अपने input credit से, या cash layer से, तो अगर आपने offset कर दिया submit के बाद, तो आप पर edit facility अवेलेबल नहीं होगी, फिर तो आपको return file करनी है, उसके बाद क्या action लेने हैं, वो अभी मैं आपको बताता हूँ, ऐसे ही अगर आपने return file कर दिया, तो आप पर edit facility अवेलेब मैं वो समझ लेते हैं, सबसे पहला common error होता है कि जो आप outwards supply की details देते हैं, outwards supply मतलब sale की details देते हैं, तो या तो कई वार हो जाता है कि गलत report कर दिया, over report कर दिया, मतलब आपकी sale थी 100 रुपए की, आपने 110 रुपए की कर दिया, हो गई mistake आप से, या 100 रुपए की sale थी 90 रु के against मैं, इसके अलावा purchase की side में क्या कह रहा हो सकते हैं, आपने input tax credit जाता ले लिया, आपने एक बिल को दोवार consider कर दिया, या फिर input tax credit कम ले लिया, आपके पास invoice बाद में आया था, आपको receive नहीं हुआ, तो आप input credit लेना भूल गए, या फिर आपने input credit गलत ले लिया, मतल इसके लावा एक और mistake हो सकती है, कि आपको CGST पे करना था, आपका input credit कम है, आपको tax bank के through पे करना था, लेकिन आपको pay करना था, CGST आपने गलती से pay कर दिया, SGST या फिर IGST, तो अगर आपने cash ledger में गलत पे कर दिया, तो उसे कैसे solve करेंगे, तो ये सारे errors हम इस वीडियो मे cover करेंगे, चलिए start करते हैं, सबसे पहले outward supply में अगर कुछ गरवर की है, मतलब sale की details में गलत की है, तो वो कैसे सदा रहेंगे, ये समझ लेते हैं, मान लीजे original GSTR 3V में आपने outward supply कम report करी, मतलब आपको ये sale invoice लेना, मिस कर गए, आपके sale invoices थे, उसमें से एक sale invoice आप से छू तो फिर उसे कैसे सदा रहेंगे, तो इसे आप अगले महीने की जो GSTR 3V file करेंगे, उसमें वो liability add कर देंगे, GSTR 3V में आपको क्या होता है, आपको याद होगा consolidation figure देनी होती है, consolidate figure जाती है, आपकी अलग-अलग separate section नहीं है, तो आपको जो outward supply का box दिखता है, 3.1, तो उसमें आपको details देनी होंगे, उसमें add कर देना होगा, मतलब आपकी 100 रुपई की sale miss हो गई, तो और अगले मन्त की sale आपकी 1000 रुपई है, तो 1000 रुपई प्लस जो पिछले महीने की 100 रुपई की sale रह गई है, उसे add कर देंगे, 1100 रुपई की sale, उस पर जो tax बनता है, वो tax की liability तो 3B की बात थी, प्लस इसमें हमें tax week के साथ क्या पी करना पड़ेगा, interest, interest का मैंने एक वीडियो बना रखी है, प्लस उसमें calculator भी है, कि आप कैसे calculate करेंगे, वो calculator भी download कर सकते हैं, आपको link description box में मिली जाएगा, तो interest तो आप ऐसे calculate कर सकते हैं, तो ये तो आपकी बात भी 3B की, अब JSTR 1 में क्या करेंगे, मान लेचे आपकी August की आपको return file करनी थी, August में 3B में आप से miss हो गया था invoice, अभी आपने JSTR 1 August का file नहीं किया, तो बहुत अच्छी बात है, आप JSTR 1 August में ही वो invoice add कर दें, जो आप से miss हो गया था 3B में, automatically वो correct हो जाएगा, अब अगर September मन्त की return file करेंगे, या फिर जो भी next subsequent month की return file करेंगे, उसमें आप add कर दीजिए, उसमें add कर देंगे, तो details आपकी आजाएगी, मतलब tax liability उसमें calculate हो जाएगी, और कोई option नहीं, आपको JSTR 1 में बाद में add करना पड़ेगा, तो ठीक है, आपको क्या करना पड़ेगा, corrections, 3B म आपको outward supply में add करना पड़ेगा next month की, या जब भी आपको पता लगता है कि invoice miss हुआ है, प्लस उसको पर interest भी pay करना होगा, और JSTR 1 में correct value फिल कर सकते हैं, अगर आपने उस month की return file नहीं की, और अगर return की month की return file कर दीए, तो फिर subsequent month में आप कर सकते हैं, इसके बाद बात करते ह अगर आपने outward supply ज्यादा report कर दी, ज्यादा report कैसे करेंगे, कि मानलीजे invoice आपका एक था, आपने उसे दो बार include कर दिया, मानलीजे 100 रुपे का invoice आपने extra include कर दिया, कई बार होता है next month का invoice आपने इसी month में include कर दिया, तो वो भी over reported होता है, तो उसको कैसे correct करेंगे, आप liability next month में reduce कर देंगे, मतलब आप मानलीजे 500 रुपे का invoice आपने current month में extra add कर दिया था, extra add कर दिया, मतलब extra tax भी पे कर दिया आपने, तो next month की 3B में आप उतना कम करेंगे, 500 रुपे से अपनी outward sale कम कर देंगे, प्लस उस पर tax भी कम कर देंगे, क्योंकि आप tax पे पिछले महीं नही कर चुके हैं, और JSTR1 में जैसे मैंने बताया कि अगर आपने fill नहीं की है same month की, तो फिर आप correct invoice डालिए, आप correction automatically हो जाएगी, अगर आपने JSTR1 फाइल कर दिया है, तो table आपको दिख रही होगी, 9 number table, तो table 9 में आप amend कर सकते हैं, बहुत easy table है, उसमें आप अगर B2B है तो invoice number डालेंगे, उसमें automatically detail आ जाती है, previous month में जो आपने fill की है, आप उसमें correct कर सकते है, बीटूवी में केवल आप, जो JST number है, प्लस, name वगेरा, detail चेंज नहीं कर सकते हैं, उसके लावा उसमें tax change कर सकते हैं, taxable amount चेंज कर सकते हैं, काफी साथी changes कर सकते हैं, तो table 9 अब आप आपको अगर subsequent month में यह easily change कर सकते हैं, तो artwork supplier अगर over report की है, तो आप 3B में कम report कर दें, प्लस, JSTR1 में correct figure fill करते हैं, अगर same month की return file नहीं होई तो, अगर return file हो चुकी है, तो next month के JSTR1 में, amendment table में आप change कर सकते हैं, B2C के लिए भी available है, B2B के लिए भी available है, credit debit notes के लिए भी available है amendment table, इसके बाद बात करते हैं, wrong liability आपने report कर दिया, मतलब IGST आपको tax pay करना था, आपने cgst, sgst pay कर दिया, मतलब लीजे, आपके same state में sale थी लेकिन आपने place of supply गलत चूस कर लिया, और आपने IGST pay कर दिया, लेकिन pay क्या करना था, cgst, sgst, sgst, या ultra भी हो सकता है, cgst, sgst, पे करना था, आपको place of supply गलत लगा, आपने IGST pay कर दिया, तो correction कैसे करेंगे, next month के GSTR 3V में adjust कर लीजे, आपने IGST pay कर दिया था, और cgst, sgst, sgst, pay करना था, मतलब IGST pay कर दिया, तो IGST आपको minus करना पड़ेगा next month की GSTR 3V में, और cgst, sgst, pay करना था, नहीं किया पिछले म तो cgst, sgst, sgst की liability next month में add कर देंगे, तो यह तो हुआ 3V में correction, 3V में adjust कर देंगे, इस तरीके से, GSTR 1 में क्या करेंगे, वही करेंगे, जो मैंने पहले भी बताया, कि अगर आपने GSTR 1 से मन्त की file नहीं की है, तो तो आप correct details डालेंगे, डालेंगे, अगर आपने GSTR 1 file क कर दिया है, तो next month में amendment table है, आप table 9 उसमें change कर सकते हैं, table 9 का मैं एक brief भी दे दूँगा, आपको इसी वीडियो में, आपको मालूम पर जाएगा कि उसमें कैसे change कर सकते हैं, इसके बाद यह तो आपकी outward sale की details थी, कैसे change करेंगे, अब बात करते हैं, input tax credit की अगर आपने detail गल अब भूल गए, अपनी GSTR 3B में, तो क्या करेंगे, next month की GSTR 3B में eligible ITC जो आपका option है, उसमें input credit add कर देंगे, GSTR 1 में कोई adjustment की ज़रूद नहीं है, काउंकि इसमें purchase किया, input tax credit की details नहीं जाती, GSTR 2 में correct figures बरहेंगे, लेकिन GSTR 2 की अभी dates नहीं आई है, 2 and 3 कैसे file करनी है वो अभी आगे आने वाले time में हमें पता लगेगा, अभी hold पर हैंगे, file यरूर करनी है, लेकिन अभी hold पर है, ना due date है, ना अभी file करने की requirement है, ऐसी अगर input tax credit आपने ज़्यादा ले लिया, किसी purchase invoice को आपने दोबार ले लिया, दोबार input credit हो गया, तो उसका क्या करेंगे, reduce कर दीजिए, wrong ITC जो आपने avail कर लिया था 3D में, और interest भी पर करना पड़ेगा, काँकि आपने input tax credit गलत avail किया, JSTR 1 में आपको कोई adjustment नहीं करना है, JSTR 2 में करना होगा, तो वो आने वाले time में हम देख लेंगे, जो आपको एक वीडियो में ने और भी दीती, circular 77 की, तो उसमे आपको detail था, JSTR 2 & 3 में भी आप change कर सकते हैं, लेकिन वो अभी applicable नहीं है, जब तक 2 & 3 hold पर है, और interest कैसे calculate करेंगे, आपको description box में मिली जाएगी वीडियो, इसके बाद अगर wrong ITC अवेल कर लिया है, मतलब IGST की जगए CGST, CGST input ले लिया या vice versa, तो reverse कर देंगे, गलत ITC को और correct ITC को add कर देंगे, मतलब CGST आपको add करना था, उसके जगए IGST में आपने input डाल दिया, तो CGST में next month में add करेंगे, और IGST से minus कर देंगे, मतलब जो भी correction है, वो आप next month में adjust कर सकते हैं, इसके बाद अगर आपने GST गलत head में pay कर दिया, मतलब IGST आपको tax pay करना था, bank के तरू, लेकिन आपने CGST pay कर दिया, तो क्या करेंगे, pay हो गया, तो आप कुछ कर नहीं सकते है, आपको CGST भी pay करना ही पड़ेगा cash laser में, तो GST pay कीजे, correct head में, और refund claim कर दिये, जो आपने गलत tax pay किया है, तो, refund में मैं बताना जाओंगा, refund तो आपको online process के थू, फाइल कर सकते हैं, लेकिन वो आपको jurisdictional officer पर print लेके submit करना होता है, उसके बाद refund आता है, तो यह सारे corrections आपको बताया है, circular 26 2017 में, जो 29 December 2017 को आपको issue हुआ है, circular आपको मिल जाएगा description box में, और मज़े की चीज़ यह है, यही सारे मैंने suggestions आपको दिये थे, करीब एक डिड़ महीने पहले जो वी similar यही थे, तो वो वीडियो भी आपको description box में मिल जाएगी, ऐसी suggestions and other informative GST related videos के लिए आप subscribe कीजिए मेरे चैनल, आपको यह वीडियो प्रसंद आई है, तो like कीजिए, share कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा, and अगर आप first time वीवे रहे हैं, तो subscribe करना मत पूलिए, तो यह थ消ी ओएशड़, ते जाएड़, तो यहाँड़, तistoषो यह वीडियो ज़्यादा जाड़ पूलिए कॉल्च कीजिए ड़ीड़, तो यहितो रगन गज़, तो यहीडियो पूलिए, तो सुलिए लोगमझ जगर, तो स्याड़, तोलिशन ज़ए, तो से तो मेहाँ